हेलो नमस्ते, वेलकम और welcome back to the educational channel of Botanyadda में आप सभी का स्वागत है। सो गाइज, आज हम इकोलॉजी चैप्टर के अंतर्गत लेक्चर नंबर थर्ड देखेंगे, जिसमें हम देखेंगे स्वच्छ जलीय तालाब का पारिस्थितिक तंत्र यानी Freshwater- Pond Ecosystem. ठीक है, इस टॉपिक को देखने से पहले एक बार आप ecosystem ज़रूर देख लेना, जिसका वीडियो मैंने आपको ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, जिससे आपको ये जो टॉपिक है वो आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखते हैं स्वच्छ जलीय तालाब का पारिस्थितिक तंत्र। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ दो तीन लाइन की डेफिनेशन, ecosystem होता क्या है। तो जैव और अजैव वातावरण के संबंध को पारिस्थितिक तंत्र या ecosystem कहते हैं, और इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम टैंसले नामक साइंटिस्ट ने किया। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, जो पारिस्थितिक तंत्र है इस शब्द का प्रयोग किया सर्वप्रथम टैंसले नामक साइंटिस्ट ने। और जैसा कि मैंने आपको बताया, जैव और अजैव वातावरण के संबंध को कहते हैं पारिस्थितिक तंत्र यानी ecosystem. Ecosystem जो होता है वो जैविक और अजैविक घटकों से मिलकर बनता है, इसलिए इसे ecosystem या पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। इसके बाद देखिए, जलवायु, निवास, समुदाय के आधार पर पारिस्थितिक तंत्र कई प्रकार के होते हैं। तालाब का पारिस्थितिक तंत्र, समुद्र पारिस्थितिक तंत्र, घास का पारिस्थितिक तंत्र, वन पारिस्थितिक तंत्र और मरुस्थलीय पारिस्थितिक तंत्र। ठीक है, तो ये चार पांच टाइप के होते हैं, जिसमें मैं आपको बताने जा रही हूँ तालाब का पारिस्थितिक तंत्र, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है। अब हम देखते हैं Pond Ecosystem. तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में कई जैविक और अजैविक घटक पाए जाते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे जैविक घटक। जैविक घटक के अंतर्गत आते हैं आपके उत्पादक यानी प्रोड्यूसर, उपभोक्ता यानी कंज्यूमर और अपघटक यानी डिकम्पोजर। ठीक है, तो ये आते हैं आपको जैविक घटक के अंतर्गत, जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। पहले देखिए आप उत्पादक यानी प्रोड्यूसर कौन-कौन से पाए जाते हैं आपके स्वच्छ जलीय तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में। उत्पाद प्रायः बड़े पादप, जल निमग्न तथा जल स्थलीय हरे पौधे होते हैं। ये तैरने वाले सूक्ष्म शैवाल भी उत्पादक होते हैं, जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपने भोजन का निर्माण करते हैं। तो उत्पादक कौन होते हैं? सबसे पहले ये स्वयंपोषी होते हैं। क्यों? क्योंकि ये अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा। अब इसके अंतर्गत तालाब का जो पारिस्थितिक तंत्र है, इसके अंतर्गत कुछ बड़े पौधे आते हैं, ठीक है, उत्पादक के रूप में कुछ जल निमग्न पौधे आते हैं, कुछ जल स्थलीय पौधे भी आते हैं जो कि जल और स्थल दोनों में रहते हैं, कुछ तैरने वाले सूक्ष्म शैवाल भी आते हैं जो कि आपके तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये सभी जो उत्पादक हैं, उत्पादक मीन्स प्लांट हैं, प्लांट मीन्स स्वयंपोषी हैं, जो कि अपना भोजन स्वयं बना रहे हैं। तो ये सभी जो उत्पादक हैं वो आते हैं आपके तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में। इसके बाद देखिए ये कई प्रकार के होते हैं। सबसे पहला है तैरने वाले सूक्ष्म शैवाल। तालाब में ये प्रायः पानी की सतह अथवा इनकी गहराई तक पाए जाते हैं, जहाँ तक सूर्य की किरणें पहुँचती हैं। इन्हें प्रायः प्लावक कहते हैं, ठीक है। प्लावक कौन होते हैं? ये प्लावक जो होते हैं वो तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में, यानी जो तालाब है उसकी इतनी गहराई तक पाए जाते हैं जितनी गहराई तक सूर्य की जो किरणें हैं वो पाई जाती हैं। जब सूर्य की किरणें पाई जाती हैं तो ये अपना भोजन जो है वो स्वयं बना लेते हैं, इसलिए ये उत्पादक हैं, ठीक है। इसके अंतर्गत आता है यूग्लीना, वॉल्वॉक्स, स्पाइरोगायरा, डायटम्स इत्यादि। तो ये आपको जो एग्जाम्पल है उन्हें अच्छी तरह से याद करना है और प्लावक की डेफिनेशन भी, ठीक है। इसके बाद है तैराक पौधे। एक स्वच्छ जलीय तालाब का पारिस्थितिक तंत्र में इस प्रकार के पौधे स्वतंत्र रूप से तैरते हुए पाए जाते हैं, जैसे वॉल्फिया, पिस्टिया, एजोला, लेमना इत्यादि। ये सभी होते हैं आपके तैराक पौधे जो कि स्वच्छ जलीय पारिस्थितिक तंत्र में पाए जाते हैं। और जो तालाब के पारिस्थितिक तंत्र का आपका जो डायग्राम है वो मैं आपको कम्युनिटी में दूंगी, तो उसको आप वहां से देखिएगा। डायग्राम से आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ से केवल आपको नोट्स प्रिपेयर करना है और समझना है, और जो डायग्राम है वो मैं आपको कम्युनिटी में दूंगी, ठीक है। इनके अलावा कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जिनकी पत्तियां पानी के ऊपर सतह पर तैरती रहती हैं, लेकिन इनकी जड़ें तालाब की तली से जुड़ी रहती हैं। ऐसे पौधे प्रायः निम्फिया और ट्रापा। इसके अलावा भी बहुत सारे होते हैं। बेसिकली इसके जो दो एग्जाम्पल हैं उन्हें आप अच्छे से याद करिएगा, क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में निम्फिया करके पूछा जाता है, ठीक है। तो जो निम्फिया टाइप पौधे होते हैं इनकी पत्तियां पानी के ऊपरी सतह में रहती हैं और इनकी जड़ें जो होती हैं वो तालाब की तली से जुड़ी रहती हैं, ठीक है। तो इस टाइप के जो पौधे होते हैं वो तैराक पौधे होते हैं। इसके बाद आता है जल निमग्न पौधे। तालाब में जल निमग्न पौधे भी पाए जाते हैं, जैसे हाइड्रिल्ला हुआ, वैलिसिनेरिया हुआ, ठीक है। ये सभी पौधे कहलाते हैं जल निमग्न पौधे। इसके बाद नेक्स्ट है जल स्थलीय पौधे। इस प्रकार के पौधे तालाब के किनारे पाए जाते हैं जहां पानी कम मात्रा में पाया जाता है, यानी ये जल और स्थल दोनों में पाए जाते हैं। आपको इसके नाम से ही शो हो रहा है, जल स्थलीय पौधे यानी जल और स्थल दोनों में पाए जाते हैं। तो तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में ये तालाब के किनारे पाए जाते हैं जहां पर जल की मात्रा कम होती है और स्थल भी पर्याप्त मात्रा में होता है, ठीक है। तो इस टाइप के पौधे होते हैं रेनिनकुलम, टाइफा, पॉलीगोनम और मार्सिलिया इत्यादि, ठीक है।
इसके बाद है, अतः ये सभी पौधे प्रायः तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादक होते हैं, जो कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा अपना भोजन स्वयं निर्माण करते हैं। यानी तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में जितने भी आपके सभी प्रकार के जो उत्पादक पाए जाते हैं, ये अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं। यानी इन तक जो प्रकाश की किरणें हैं वो पहुंच जाती हैं, चाहे वो शैवाल हो, चाहे वो कोई से भी पौधे क्यों ना हो उत्पादक, जल निमग्न, जल स्थलीय, सभी जो हैं वो अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं। इसके बाद सेकंड बारी आती है उपभोक्ता। उपभोक्ता जो होते हैं ये अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं। उपभोक्ता के अंतर्गत भी कई प्रकार के उपभोक्ता आते हैं। सबसे पहला है प्राथमिक उपभोक्ता। इसमें प्लावक जंतु, अत्यंत छोटी मछलियाँ, घोंघे, अन्य मोलस्क व मच्छरों के लार्वा इत्यादि आते हैं। ये सभी प्राथमिक उत्पादकों को खाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, उपभोक्ता जो होते हैं वो अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, ये दूसरे उत्पादकों के ऊपर डिपेंड रहते हैं, ठीक है। इसके बाद सेकंड है द्वितीय उपभोक्ता। इसके अंतर्गत वे जंतु आते हैं जो प्रथम श्रेणी के उपभोक्ताओं का भक्षण करते हैं। सो जो उत्पादकों को खाते हैं यानी प्लांट्स को खाते हैं उन्हें बोलते हैं प्राथमिक उपभोक्ता, और जो प्राथमिक उपभोक्ताओं को खाते हैं उन्हें बोलते हैं द्वितीय उपभोक्ता। जैसे कीड़े मकोड़े हुए, मेढक, मध्यम आकार की मछलियाँ हुए, ये सभी जो होती हैं वो प्राथमिक उपभोक्ता को खाती हैं, यानी प्राथमिक उपभोक्ताओं का भक्षण करती हैं। इसके बाद है तृतीय उपभोक्ता। ये द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ताओं का भक्षण करते हैं, जैसे जलीय सांप हुए, बड़ी-बड़ी मछलियाँ हुई इत्यादि। इसके बाद है उच्चतम उपभोक्ता। ये सभी श्रेणी के उपभोक्ताओं के जंतुओं का भक्षण करने वाले जंतु होते हैं, जैसे मनुष्य, गिद्ध, बगुला, बतख इत्यादि। ये सभी श्रेणियों के जंतुओं का भक्षण कर लेते हैं, इसलिए इन्हें उच्चतम श्रेणी के उपभोक्ता भी कहा जाता है और इसके अंतर्गत मनुष्य, बगुला, गिद्ध इत्यादि आते हैं। इसके बाद आता है अपघटनकर्ता। जब ये सभी मर जाते हैं, चाहे वो प्लांट हो, एनिमल, कवक, फंगी, कुछ भी, जब ये मर जाते हैं तो इनके ऊपर ये क्या करते हैं, वर्क करते हैं और जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये होते हैं आपके डिकम्पोजर। तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में भी पाए जाते हैं डिकम्पोजर। जब कुछ शैवाल या पौधे जो हैं वो सड़ जाते हैं तो उनके ऊपर ये क्रिया करते हैं। ये उत्पादकों व उपभोक्ताओं की मृत्यु के पश्चात उनके शरीर का अपघटन करने वाले जलीय कवक व जीवाणु होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कवक, वैसीलाई जीवाणु इत्यादि। तो ये आते हैं आपके अपघटनकर्ता यानी डिकम्पोजर के अंतर्गत। इसके बाद ये हो गए आपके कंप्लीट जैवीय घटक यानी बायोटिक कंपोनेंट। अब हम देखते हैं अजैविक घटक कौन-कौन से पाए जाते हैं आपके तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में। सो, काफ़ी सारे अबायोटिक कंपोनेंट्स भी पाए जाते हैं।
तालाब में अजीवीय घटक यानी अबायोटिक कंपोनेंट जल में घुलित रूप में पाए जाते हैं, क्योंकि इनमें जल का भाग ही प्रमुख होता है, ठीक है। चूँकि इनमें जल का भाग प्रमुख होता है इसलिए ये अपनी सॉल्यूबल स्टेट में पाए जाते हैं, यानी घुलित अवस्था में पाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अकार्बनिक, कार्बनिक एवं भौतिक घटक। तो एक एक करके हम देखते हैं। सबसे पहला है अकार्बनिक पदार्थ। खनिज तत्व, सूक्ष्म तत्व, बृहत तत्व, आयन, घुलित आयन, धनात्मक, ऋणात्मक आयन, घुलित गैसें, ये सभी पाए जाते हैं आपके अकार्बनिक पदार्थ के अंतर्गत, ठीक है। इसके बाद सेकंड है कार्बनिक पदार्थ। कार्बनिक पदार्थ के अंतर्गत आते हैं घुलित कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, मृत अवशेषी का अपघटन द्वारा उत्पन्न उत्पाद व जटिल पदार्थ, ये सभी आते हैं आपके कार्बनिक पदार्थों के अंतर्गत। इसके बाद थर्ड है भौतिक पदार्थ या भौतिक घटक। इसमें आते हैं सूर्य प्रकाश, ताप, हवा, वर्षा इत्यादि। तो ये होते हैं आपके अबायोटिक कंपोनेंट्स जो कि प्रायः तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में पाए जाते हैं, ठीक है। नाउ अब इसके बाद देखिए आप तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह। अब ये जो तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में इतने सारे प्लांट्स पाए जा रहे हैं, इतनी सारी मछलियाँ, कीड़े मकोड़े, कीट, जंतु, ये सभी पाए जा रहे हैं, इनमें एनर्जी का फ्लो कैसे होता है, इनमें खाना ट्रांसफ़र कैसे होता है, सबसे पहले कौन लेता है, कौन देता है, ये सभी एनर्जी का फ्लो कैसे होता है, तो ये इम्पॉर्टेंट है, वेरी वेरी। तो देखिए सबसे पहले सूर्य के प्रकाश व विभिन्न तत्वों की सहायता से प्राथमिक उत्पादक जो हैं, प्लांट जो हैं, उन्होंने खाना बनाया। फिर प्रथम श्रेणी के जो उपभोक्ता हैं, इन्होंने प्राथमिक उत्पादकों को खाया, ठीक है। क्या हुआ, सबसे पहले सूर्य की किरणों से प्राथमिक उत्पादकों यानी प्लांट्स ने खाना बनाया। फिर प्रथम श्रेणी के जो उपभोक्ता हैं उन्होंने प्लांट्स को खाया यानी प्राथमिक उत्पादकों को खाया। फिर जो प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता हैं उनको द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ताओं ने खाया। देन द्वितीय श्रेणी के जो उपभोक्ता हैं उन्हें तृतीय श्रेणी के उपभोक्ताओं ने खाया। इसी टाइप से तृतीय श्रेणी के उपभोक्ताओं को उच्चतम श्रेणी के उपभोक्ताओं ने खाया, जैसे मनुष्य वगैरह, गिद्ध वगैरह ने। देन जब उच्चतम श्रेणी के उपभोक्ता मर गए या प्लांट्स मर गए या तृतीय, द्वितीय, प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता मर गए, तो उन पर डीकम्पोजर यानी जीवाणु, विषाणु, इन सभी ने उन पर क्रिया करी। देन जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में कन्वर्ट किया। देन ये वापस से चले गए आपके सॉइल में, सॉइल से इन्हें प्लांट्स ने यूज़ किया। देन इस टाइप से आपका एनर्जी का फ्लो चला तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में, ठीक है। तो इस टाइप से एक तालाब के पारितंत्र में इस प्रकार ऊर्जा का क्रम जो है वो चलता रहता है, ठीक है।
तो ये हुआ आपका तालाब का पारिस्थितिक तंत्र, जो जो कि इम्पोर्टेंट था और इजी था, इसलिए मैंने आपको इसका इसका जो है वो एक्सप्लेनेशन दिया, ठीक है। अब इसका जो आपको डायग्राम है वो आपको चैनल की कम्युनिटी में मिल जाएगा, अभी मैं आपको अपलोड कर दूंगी। सो आप डायग्राम ज़रूर चेक करें। I hope video आपको हेल्पफुल रहा होगा। कोई भी डाउट हो तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching, keep on learning.